नमस्कार, आज हम कक्षा दूसरी की इंग्लिश की वर्कशीट संख्या सत्रह के पिछले भाग को हल करने के लिए दिए गए निर्देशों को पढ़ेंगे व समझेंगे। यह निर्देश प्रथम संस्था के सहयोग से तैयार किए गए हैं। वर्कशीट का नाम है read the sentence given below and mark right or wrong, यानी नीचे दिए गए वाक्यों को पढ़े और सही या गलत का चिन्ह लगाएँ। पहला वाक्य इस प्रकार है। The thirsty crow saw a lake from the sky. ये वाक्य गलत है, क्योंकि थर्स्टी क्रो ने पानी से भरा जग देखा था, न कि लेक। इसलिए इस वाक्य के सामने दिए गए बॉक्स में गलत का निशान लगा है। दूसरा वाक्य इस प्रकार है, the crow dropped leaves in the jug. ये वाक्य गलत है, क्योंकि थर्स्टी क्रो ने जग में लीव्स नहीं बल्कि कंकड़ डाले थे। इसलिए इस वाक्य के सामने दिए गए बॉक्स में गलत का निशान लगा है। इस प्रकार बाकी के वाक्यों को पढ़वाएँ और कहानी के आधार पर सही या गलत का चिन्ह लगवाएँ। उम्मीद है अब आपको समझ आ गया होगा कि यह वर्कशीट कैसे हल करवानी है। अधिक जानकारी के लिए वीडियो या गेम के क्यूआर कोड को स्कैन करके सहायता ले सकते हैं। धन्यवाद।